मुझे ना ही समाज सेवी बनना है, ना ही नेता बनना है। अगर आपकी समस्या है तो आप हमसे बात कीजिए, हमें आपका सहयोगी बनना है। आपने आप खुद अपने ईमान से अपने दिल पे हाथ रख के पूछिए कि आपने शिक्षा के लिए कभी वोट दिया, आपने हेल्थ के लिए कभी वोट दिया, आपने जाति के लिए वोट दिया, आपने धर्म के लिए वोट दिया। आप आप सिंगल एक गाँव नहीं दिखा सकते हैं नगर पंचायत में जहाँ सड़क और नाला कंप्लीट हो गया हो। मुझे मतलब है कि हथुआ का विकास होना चाहिए, हथुआ के लोगों में शिक्षा का अलग जगना चाहिए। जो आज से तीस साल पैंतीस साल पहले जो हमारा हथुआ हुआ करता था वो होना चाहिए।
नमस्कार। नगर निकाय चुनाव का तीसरा चरण अब शेष रह गया है। तीसरे चरण की चुनाव की डुगडुगी अब बजने वाली है। इलेक्शन कमीशन ने सीटों के लेकर के जो एक असमंजस की स्थिति बनी थी, एक अस्थिरता का माहौल कायम हुआ था समाज में कि किस सीट को आरक्षित किया जाएगा और किसको अनारक्षित किया जाएगा, इन तमाम रहस्यों से आयोग ने पर्दा हटा दिया है। सीट कौन आरक्षित रहेगा, कौन आरक्षित रहेगा, इसको लेकर के जो एक असमंजस की स्थिति आम लोगों के बीच कायम थी, उस पर से पर्दा हट गया है। और लोग जिन्हें जिस सीट से चुनाव लड़ना है, जो जहाँ से अपना भाग्य आजमाना चाहते हैं, तमाम लोग एड़ी चोटी लगा करके कड़ाके की इस ठंड में भी राजनीतिक तापमान को बढ़ा दिए हैं। आज मैं मौजूद हूँ हथुआ में और हथुआ नवगठित नगर पंचायत का यह क्षेत्र है। यहाँ भी चुनाव होने जा रहा है नगर निकाय का। नवगठित नगर पंचायत है, ऐतिहासिक जगह है। पूरे बिहार और उत्तर प्रदेश में हथुआ एक ख्याति लब्ध स्थान है। जब बात हथुआ की होती है तो यहाँ की विरासत को लेकर के लोग चर्चा करते हैं, यहाँ के धरोहरों को जानने का प्रयास करते हैं और देखने का प्रयास करते हैं। आज मैं हथुआ में हूँ और हथुआ में मेरे साथ एक वरिष्ठ पत्रकार हैं, बड़े अच्छे लेखक हैं और लगातार विभिन्न अखबारों में, विभिन्न समाचार पत्रों में, पत्रिकाओं में इनके लेख छपते रहते हैं। सामाजिक प्रत्येक गतिविधियों पर इनके एक एक आलेख आते हैं, आप पढ़ेंगे तो पढ़ते रह जाएंगे। नाम हुआ पुष्पेंद्र कुमार उर्फ पिंटू जी। नगर निकाय के यहाँ सभापति पद के प्रत्याशी हैं, इनकी पत्नी प्रत्याशी हैं और ये चुनाव का बागडोर संभाले हुए हैं। बड़े अच्छे पत्रकार हैं, डिजिटल मीडिया से भी इनका बड़ा मजबूत नाता है। समाज के प्रत्येक लोगों के सुख दुख में सदैव खड़ा रहते हैं। पिंटू जी पिंटू जी से आज बात करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि आज धन बल, बाहुबल और जन बल, तीन चीज़ें चुनाव में प्रमुखता के साथ देखी जाती हैं। हथुआ के चुनाव में क्या जन बल भारी पड़ेगा, धन बल भारी पड़ेगा या फिर बाहुबल भारी पड़ेगा? बाहुबल वाले लोग तो यहाँ कोई दिख नहीं रहे हैं, तमाम लोग सभ्य हैं, अच्छे परिवार के लोग हैं। जितने उम्मीदवार हैं यहाँ सभी लोग ही चुनाव लड़ रहे हैं। पिंटू जी से बात करेंगे और देखेंगे कि क्या हो सकता है यहाँ के चुनाव में। बहुत बहुत स्वागत है आपका।
जी, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद मुझे मौका देने के लिए।
चुनाव की डुगडुगी बजने वाली है। इलेक्शन कमीशन ने जो रहस्य था कि कौन सीट आरक्षित रहेगा, कौन अनारक्षित रहेगा, लंबे अरसे से तमाम उम्मीदवार इसको लेकर के एक चक्कर में पड़े हुए थे कि क्या होगा क्या नहीं होगा, लोग खुल करके नहीं आ रहे थे। लेकिन जैसे सीटों के आरक्षण का निर्धारण हुआ है, तमाम लोग एक बार कड़ाके की इस ठंड में भी एड़ी चोटी लगा करके जनसंपर्क चला रहे हैं। आप भी उस श्रेणी में शामिल हैं, आप एक पेशे से वरिष्ठ पत्रकार भी हैं, बावजूद इसके आप चुनाव लड़ रहे हैं, क्या कहेंगे आप?
हाँ सर, देखिए, चुनाव जो हम लोग लड़ रहे हैं, आप पत्रकार हैं, ये सब बातें बिल्कुल सही है। चुनाव लड़ने का मेरा मुख्य मकसद ये था कि जैसे आप जानते हैं कि हम लोग मीडिया से पत्रकार हैं, जुड़े हैं, तो हम लोग का कर्तव्य होता है समाज का आईना बनना।
जी।
हमारा ये कर्तव्य होता है कि जो चीज़ है सरकार या फिर ऑफिसर या फिर सक्षम जो पदाधिकारी हैं, जो उनके नज़र से हो छूट जाए, वंचित जो लोग हैं, उस स्तर पे, ज़मीनी स्तर पर जाकर के समस्याओं को देखना और उसका आईना बनना, ये हमारा कर्तव्य होता है। तो मुझे लगा कि हमने जिस ढंग से ज़मीनी स्तर पर चीज़ों को देखा, लोगों की परेशानियों का देखा, कई सारी परेशानियाँ मैं आपको गिना नहीं सकता, तो मुझे लगा कि इन सारी समस्याओं को अगर अगर मैं ये पद पे आता हूँ तो मुझे लगता है कि मैं अपने ढंग से इन सारी समस्याओं का समाधान लोगों के लिए कर सकता हूँ।
अभी आप जब क्षेत्र में जा रहे हैं, क्षेत्र में तो ऐसे तमाम उम्मीदवार जा रहे हैं जो संभावित प्रत्याशी हैं। आप जब क्षेत्र में जा रहे हैं तो आपको कौन ऐसा समस्या दिख रहा है जिस पर अगर आपके माथे पे सेहरा बनता है तो सबसे पहला आप काम करेंगे, वह काम कौन सा होगा, वह कौन सी समस्या है क्षेत्र की?
देखिए, दो बातें हैं। एक तो सबसे पहला मुद्दा है कि हमने जिस मुद्दा को लेके हम चुनाव में आए हैं वो है एजुकेशन और हेल्थ।
वह मुद्दा तो आपका हायर कर लिया गया है।
जी ठीक है, वो हायर कर लेगा, मुझे इससे मतलब नहीं है। देखिए, मेरे मुद्दा को हायर किया जाए, मेरे मुद्दा को कोई अलग से उसको लेकर के उन्हीं चीज़ों पे बात करे, मुझे उससे कोई मतलब नहीं है। मुझे मतलब है कि हथुआ का विकास होना चाहिए, हथुआ के लोगों में शिक्षा का अलग जगना चाहिए। जो आज से तीस साल पैंतीस साल पहले जो हमारा हथुआ हुआ करता था वो होना चाहिए। इससे आप देखिएगा, मैंने तमाम वीडियो में, तमाम इंटरव्यू में ये बोला है कि अगर पुष्पेंद्र पसंद नहीं है तो आप मेरा साथ मत दीजिए, लेकिन ऐसे लोगों को सामने लाइए जो जिसके पास पॉजिटिव सोच हो, जिसके पास एक विजन हो कि हथुआ को कैसे ले चलना है। हम आपको छोटी सी बात बता रहे हैं कि हमने लगभग चालीस दिन गाँवों में घूमा, कई गलियों में, यहाँ तक कि बिल्कुल मतलब पतली पतली गली से लेकर के कई लोगों से मिला। मैं आपको बताता हूँ कि जितने इसके प्रति पहले जितने भी जनप्रतिनिधि हुए हैं, सम्मानित जनप्रतिनिधि हैं, सबकी अपनी दूरदर्शिता है, सभी लोग हथुआ का भला चाहते हैं। लेकिन आप बताइए कि ये लोग बात करते हैं विकास की, और विकास में ये लोग कहते हैं कि हमने रोड बनाया, नाला बनाया। आप सिंगल एक गांव नहीं दिखा सकते हैं नगर पंचायत में जहां सड़क और नाला कंप्लीट हो गया हो। किस चीज़ का विकास की बात कर रहे हैं भाई आप? देश को आज़ाद हुए सत्तर साल से ज़्यादा हो गया, आज तक गांव के लोगों को आप सिर्फ रोड और नाले को विकास करते हैं, वो भी एक गांव में पूरी नहीं कर पाए हैं। क्या विकास किए हैं आप?
और मेरा जो मुद्दा है, मेरा जो मानना है कि हमने शिक्षा और स्वास्थ्य की बात की है। शिक्षा कितना ज़रूरी है आज के डेट में, जो कई हमारा देश कहाँ जा रहा है और आज हथुआ के तमाम संस्थाएँ यहाँ से जा रही हैं। हमने मांग किया है, हमने शिक्षा के क्षेत्र से मांग किया है कि हथुआ में वोमेंस कॉलेज होना चाहिए और उस वोमेंस कॉलेज में बीएड की पढ़ाई के साथ साथ टेक्निकल ट्रेडों की पढ़ाई होनी चाहिए।
अभी तो गोपेश्वर कॉलेज जो एक शान हुआ करता था उत्तर बिहार का, वो भी आज मृत प्राय पड़ा हुआ।
जी।
अधिकांश संकाय हैं जहाँ जिस संकायों में वहाँ के पढ़ाई नहीं हो पाती है, अध्यापक नहीं है उसमें।
मैं मैं वही बात कर रहा हूँ आपसे। मैंने गोपेश्वर कॉलेज में पीजी की, आप देखिएगा कि मैं नब्बे के दशक में या नब्बे नाइन्टी टू के दशक में मैं यहाँ के विद्यार्थी हुआ करता था।
वह ज़माना कुछ और था, वहाँ सुबह से शाम तक यहाँ विभिन्न जिलों के बच्चे आके रहते थे, पढ़ाई करते थे, लेकिन उस समय अपराध का ग्राफ इतना नहीं बढ़ा था।
मैं मैं आपको मैं जी जी। जी जी।
आज तो शाम ढलते ही यहाँ गोलियों की तड़तड़ाहट गूंजने लगती है, दुकानदार अपने घरों में दुकानों में सिमट जाते हैं।
जी
वह ज़माना दूसरा था। आप जब यहाँ सभापति बनेंगे तो यहाँ के सीएम बनेंगे आप। वो ऐसी परिस्थिति में पहले आपके सामने सबसे बड़ी चुनौती होगी विधि व्यवस्था को कायम करना, क्योंकि यहाँ के सरकार के आप मुख्यमंत्री होंगे, उसके लिए क्या पहल करेंगे आप?
हाँ देखिए, विधि व्यवस्था को कायम करना बेहद ज़रूरी है। अब विधि देखिए, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो नगर पंचायत अध्यक्ष के हाथ में नहीं होता है। जैसे हमने आपको बताया कि मैंने शिक्षा की बात उठाई, मैंने स्वास्थ्य की, आप बताइए, आप, आप, मैं सभी हथुआ के लोगों से मैं ये बात करता हूँ, जो भी बुद्धिजीवी हैं, पढ़े लिखे हैं, मैं उनसे ये क्वेश्चन उठाना चाहता हूँ कि आप जब आप जाएंगे क्षेत्र में बात करेंगे विकास की तो लोग कहेंगे शिक्षा बदहाल है, आपने कहा कानून व्यवस्था खराब है, हम कह रहे हैं स्वास्थ्य खराब है, तमाम समस्याएं लोग उठाएंगे, लेकिन जब वोट देने की बारी आएगी तो लोग अपने जात पात और धर्म की बात करेंगे। क्यों ऐसा होता है? आपने आप खुद अपने ईमान से अपने दिल पे हाथ रख के पूछिए कि आपने शिक्षा के लिए कभी वोट दिया, आपने हेल्थ के लिए कभी वोट दिया, आपने जाति के लिए वोट दिया, आपने धर्म के लिए वोट दिया। आप एक, एक समुदाय को टारगेट करके आप कहते हैं कि नहीं ये फलाना है तो हमारे जात का है तो हम इसको साथ देंगे। आप कभी शिक्षा पे वोट नहीं देते हैं। अगर आप जात पात धर्म से उठ करके ऐसे लोगों को सामने लाइएगा, किसी जा, हर जात में अच्छे बुरे लोग होते हैं, लेकिन अगर आप अच्छे लोगों को सामने लाइएगा तो तभी यहाँ का विकास हो पाएगा।
एक दिन एक बात सुन रहे थे, कोई बता रहा था हमको, यहाँ पत्रकार साथी ही थे, उनका कहना था कि हथुआ में जब कोई महिला आती है बाहर से सुदूर ग्रामीण क्षेत्रों से तो घर से पानी पी के नहीं निकलती है कि मैं जाऊंगी तो वहाँ कोई बाथरूम की व्यवस्था नहीं है। कि आज वही हथुआ जहाँ जिसकी ख्याति है पूरे देश में फैली हुई है, वह हथुआ जितना बिगड़ चुका है, उसकी दशा इतनी दयनीय हो गई है कि महिलाएं घर से पानी पी करके नहीं आती हैं आपके हथुआ में।
जी एकदम बिल्कुल सही बात है। और आज आप बता, अब एक और चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ, सरकार के स्तर की मैं बात बता रहा हूँ। मुख्यमंत्री हमारे बिहार सरकार का सबसे महत्वाकांक्षी योजना है नल जल योजना। हथुआ बाजार जो है ये चार पंचायत से जुड़ा हुआ है, चार पंचायत से हथुआ बाजार जुड़ा हुआ है। आप बताइए कि क्या हथुआ बाजार में कोई नल जल का नल नहीं लग सकता था?
किसी पंचायत के मुखिया, किसी पंचायत ने हथुआ बाजार में नल जल नहीं दिया। क्यों भाई? क्यों हथुआ को उपेक्षित रखा जा रहा है? रात में यात्री आते हैं, कई बड़े शहर से आते हैं, जाते हैं, रात में उतरते हैं, ना रहने की व्यवस्था, ना लाइट की व्यवस्था। आखिर कैसे लोग यहाँ अपना जीवन बिताएगा? आप सोचिए। रह गई बात, आप दूर की सोचिए ना, हथुआ अनुमंडल में जाइए, कई जगह से बच्चे और लड़कियाँ और लड़के आते हैं एफिडेविट कराने के लिए, वहाँ कोई शौचालय की व्यवस्था नहीं है।
आप करेंगे क्या?
मैं आपको आज आपके माध्यम से मैं बता रहा हूँ कि इंसान की जो भी माली ज़रूरत है, शौचालय से लेकर लेटरिन, ये पानी से लेकर के नाला, जो भी ज़रूरी चीज़ है, मैं आपको बताता हूँ कि मैंने प्राथमिकता के तौर पे कई बातें बोली हैं कि मैं वो कराऊंगा। सबसे पहले हथुआ को स्ट्रीट लाइट से पूरा चकमक करेंगे, हथुआ में सीसीटीवी कैमरा लगा, हर चीज़।
धनराशि कहाँ से आएगी? अभी तो नवगठित क्षेत्र है, राशि तो उतना उपलब्ध नहीं हो पाएगा, काम बहुत ज़्यादा है, राशि बहुत कम होगी।
नहीं नहीं देखिए, आप जो कह रहे हैं ऐसी बात नहीं है कि राशि कम होगी। आ, हम और आप जो हमारी मानसिकता है कि राशि कम मिलती है, ऐसी बात नहीं है, राशि काफ़ी आता है। दिक्कत है कि सही से यूटिलाइज नहीं कर पाते हैं। हमें ये जानकारी होना चाहिए कि हमारे क्षेत्र में क्या जल्दी ज़रूरी है।
हथुआ के विरासत को लौटाने के लिए आपके मन में क्या योजना है? जो हथुआ था, हथुआ को लेकर के एक सम्मान के नज़र से हथुआ को लोग देखते रहे, आज उसी हथुआ में लोग शाम ढलते ही कहते हैं कि चलिए अब शाम हो गया, यहाँ से निकलना चाहिए। उस विरासत को कैसे लौटाएंगे आप?
नहीं देखिए, हथुआ का विरासत जो है वो एजुकेशन हब रहा है, हथुआ एजुकेशन हब हब रहा है। यहाँ आईटीआई था। हम हमको पूरी तरह याद है कि जब हम बचपन में हम मैं पटना में रहा हूँ, पटना में पढ़ा हूँ, मैंने स्कूलिंग वहाँ से की है। मुझे अच्छी तरह याद है कि लोग हथुआ को आईटीआई के नाम से जाना जाता था कि हथुआ में आईटीआई में एडमिशन लेना है कहाँ, तो हथुआ लेना है, तो हथुआ को आईटीआई के नाम से जाना जाता था और आज यहाँ से हथुआ चला गया।
जान आपके क्षेत्र में अधिकांश वैसे गांव हैं जो नए जुड़े हैं और कृषि प्रधान गांव हैं, जहां के किसानों का कहना है कि न तो खाद मिलता है समय से, न बीज मिलता है, न सिंचाई की कोई व्यवस्था है। नहरों के खुदाई का काम तो बरसों पूर्व कराया गया, लेकिन आज भी सफाई के अभाव में वह पूर्णतः ध्वस्त पड़ा हुआ है। किसानों के लिए क्या करेंगे?
देखिए, हमारा हमारा जो क्षेत्र है, हमारा जो कार्य क्षेत्र है, नगर पंचायत के अध्यक्ष जो कार्य क्षेत्र है, मैं आपको विश्वास दिलाता हूं और आपके माध्यम से मैं हथुआ की जनता को ये कहना चाहता हूं कि जितने सक्रिय चीज़ हैं जो जो यहाँ के लोगों के लिए काफ़ी आवश्यक है, ज़रूरत है, मैं हर एक चीज़, अब मैं आप मैं आपको माध्यम से मैंने कई बार ये बोला है कि मुझे ना ही समाज सेवी बनना है, ना ही नेता बनना है। अगर आपकी समस्या है तो आप हमसे बात कीजिए, हमें आपका सहयोगी बनना है, आपका सहयोग करना है और आपका सहयोगी बन के यहाँ हमको लोगों का भला करना है। आपकी जो समस्याएं हैं, चाहे वो खेती से रिलेटेड हो या फिर नहर का समस्या हो, पानी का हो, बिजली का हो, प्रशासन का हो, जहाँ भी परेशानी है, हमें आपका सहयोगी बनना है, न कि हमको नेता बनना है। नेता जिसे बनना है वो बनेगा, मुझे सहयोगी बनना है और सहयोगी बन के लोगों का सहायता करना है।
क्या अपील करेंगे हथुआ क्षेत्र के लोगों से?
देखिए, मैं यही अपील करना चाहूँगा आपके माध्यम से कि आ, मैं आप लोग ऐसा नहीं करें कि जैसे कि आपने बताया कि बाहुबल, पैसा बल या कई तरह का बल यहाँ यूज हो रहा है। ऐसे ऐसे मैं किसी उम्मीदवार को गलत नहीं कहना चाहता, क्योंकि ये चुनाव है और गलत नहीं कहना चाहिए, सबकी अपनी जो जैसे कि दूरदर्शिता होती है, हमने जैसे आपको बताया। तो लेकिन हम जनता से ये ज़रूर कहेंगे कि आप ऐसे लोगों को सामने लाइए जो पढ़ा लिखा हो, जो समझदार हो, जो चीज़ों को समझे, जो आपकी मुद्दा को समझे कि आपको जो परेशानियाँ हैं उसे हमको कहाँ उठाना है, आपकी जो समस्या है उसे किस विभाग में ले जाना है। ऐसा ना हो कि आप एक एप्लीकेशन लेकर जाएं और कहे कि आप कल आइए, उससे जानकारी ना हो कि एप्लीकेशन के मायने क्या हुआ।
एक आदमी कह रहा था कि कई वैसे उम्मीदवार हैं जिन्हें आवेदन लिखने भी नहीं आता है, कहाँ तक सच्चाई है?
मैं वही मैं वही बात आपसे कह रहा हूँ, मैं किसी का नाम नहीं लूँगा, लेकिन ये ज़रूर कहूँगा कि आप ऐसे उम्मीदवार को कतई नहीं लाइए जो आएगा एप्लीकेशन लेके आप जाए कि मुझे ये समस्या है तो उसको समझ में नहीं आया कि इसे कहाँ लेके जाना है और कौन सी बात करनी है। वो बोले कि कल आइए और कल किसी से समझ के आपकी बात। मेरे कहने का मतलब है कि आप ऐसा देखिए कि किसका बैकग्राउंड कैसा रहा है, किसने अपनी हथुआ में अपनी लाइफ अच्छी बिताई है। लाइफ अच्छी बिताने का मतलब है कि चीज़ों को समझा है। हमने यहाँ रहा है, हम यहाँ एक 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 ईंट से वाकिफ़ हैं, हमें पता है कि कौन सी समस्या कैसी है। मैं मैं ये भी कहता हूँ लोगों से कि आप मुझे अगर मैं पसंद नहीं तो मुझे वोट मत दीजिए, लेकिन हथुआ के लिए वोट दीजिए, शिक्षा के लिए वोट दीजिए, जी, हथुआ के विकास के लिए वोट दीजिए, यहाँ के शिक्षा के लिए वोट दीजिए, स्वास्थ्य के लिए वोट दीजिए, तरक्की के लिए वोट दीजिए।
हथुआ के विकास के लिए।
ऐसा नहीं है कि कोई आपको जो बहुत बड़ा धन बल से आए और कहे कि हम बहुत बड़ा ये हैं और हम ये बदल देंगे। आप देखिए कि उसका विजन क्या है, कितने लोग हैं जो अपने हथुआ को उस तरह से देखना चाहते हैं।
पुष्पेंद्र कुमार पिंटू जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं और सोशल एक्टिविस्ट भी हैं। इनका भी कहना है कि जो विकास करे, एजुकेटेड व्यक्ति हो, जो हथुआ के मान सम्मान को, हथुआ के गौरवशाली अतीत को जो लौटा सके। क्या जमाना था हथुआ, एक बार लोग हथुआ के नाम सुनते थे तो अंग सिहर जाता था। क्यों? हथुआ में जब आप, आप आएंगे तो गोपेश्वर कॉलेज है, आईटीआई है, गोपाल मंदिर है, पुरानी किला है, नई किला है, अनेकों वैसे स्थल हैं जिसे देखने के लिए दूर दूर से लोग आते हैं। आज ज़माना इतना बदल गया, समय इतना बदल गया कि हथुआ में लोग शाम ढलते घरों में दुबकने लगते हैं और कोई हथुआ आने से कतराता है। क्यों? आखिर कब लौटेगा वह दिन जब हथुआ में लोग आएंगे और सैर सपाटा करेंगे, सेल्फी लेने के लिए लोग आए हथुआ। यह सोच किसी का नहीं है। यह सोच बनना चाहिए कि जो हथुआ पहले था वह हथुआ आज कैसे बनेगा। वैसे तो आज बहुत सारे उम्मीदवार हैं, उठा लो जाम बिस्मिल्लाह, जो होगा देखा जाएगा। तमाम लोग चुनाव की डुगडुगी बजी है और सब लोग पोस्टर छपवा लिए हैं, बैनर छपवा लिए हैं, जिसको कोई नहीं जानता है उसकी तस्वीरें भी आज दीवारों पर चिपकी पड़ी हुई हैं। और सब लोग दावा कर रहे हैं कि मैं एक समाज सेवी हूँ, समाज का विकास करूँगा, सबको साथ लेकर के चलूँगा। लेकिन यह तो पब्लिक है, यह सब जानती है। अब देखिए आगे आगे होता है क्या। वरिष्ठ पत्रकार पुष्पेंद्र कुमार पिंटू जी के साथ मैं Shambhu Prasad Abhay, आप तमाम लोगों को सादर नमस्कार।